आप सभी का श्वागत और अभिदंदन करता हूँ आई दिंग सो आप सभी लोग स्वस्थ और मस्थ और जबर्जस्थ होंगे ऐसी मेरी आशा है तो आप सभी लोग बहुत जल्दी से भई सभी लोग इस आर पार की सीरीज में एक नई स्रंखला मैंने कहा था आप सभी प्यारे दोस्तों से कि मंडे से मैं आप सभी के लिए एक ऐसी ऐतिहासिक स्रंखला लाने जा रहा हूँ जो cover करने वाली है majority exams को मेरे प्यारे दोस्त तो majority exam कौन कौन से हैं ये आप सभी को देखना होगा और ये आप सभी को समझना भी होगा कि वो majority exam कौन कौन से हैं इस बात को सभी द्यान खीएगा और इस बात को सभी लोग याद भी रखिएगा तो सभी प्यारे बच्चे जित्ने भी बच्चे हैं यहां पर मैं कहूंगा सभी से request है कि एक बार session को एक बार session को जबर जस तरीके से share कर दीजेगा और जबर्ज तरीके से शेर करने के बाद भीया शेशन को लाइक भी कर दीजेगा ठीक है तो ये देख पा रहे हैं जीके जीएस क्विज फॉर बिहार SSC फॉर SSC GD फॉर बिहार पुलिस राज जिस तरीक था अन्य प्रतियोगी परक्षाओं के लिए आर पार स्रंखला आप सभी मेरे प्यारे दोस्तों के लिए आर पार स्रंखला नेहा बहुत बहुत श्वागत बहुत अभिनंदन प्रशोन जी बहुत नवस्कार श्वागत है आप सभी प्यारे दोस्तों का सभी प्यारे बच्चों का बिल्कुल प्रशोन बिल्कुल, today is the world tourism day, बिल्कुल भया, बहुत बहुत विश्व परेटन दिवस की हार्दिक सुखामना है, और जबर जस तरीके से हम सभी लोग परेटन में भी जुड़े रहेंगे, हम सभी लोग तहलते गूमते भी रहेंगे, है ना भई, तो चलो, आज क शशन की सुरुवात करते हैं, और जानने की कोशिश करते हैं कि आज का शशन का motivational code क्या कह रहा है, मोटीवेशनल code कुछ इस तरहे आप सभी के सामने आ चुका है, और कह रहा है, मुस्किल इंसान को मजबूर नहीं, मजबूत बनाती है, इस बात को आप सभी लोग ध्यान र तो सभी प्यारे दोस्तों का बहुत-बहुत स्वागत है और बहुत-बहुत अभिननन है इस क्लास में चलिए पहला कोश्चन आज का आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा देखना है कि सबसे पहले आंसर किसका आएगा देखना है कि सबसे पहले आंसर किसका आएगा कोश्चन क्य कह रहा है कोश्चन को समझेगा जड़ा कह रहा है ब्लैक होल तरास्दी कहां हुई थी ब्लैक होल की जो घटना है ये कहां हुई थी ये आप सभी को बताना है ब्लैक होल की घटना कहां हुई थी ये आप सभी को बताना है पहला मोंग हीरो कलकत्ता मुर्शीदाबाद और धाक मैं आप सभी को बता दूँ 1756 की ए घटना है जो की बंगाल के कलकत्ता में घटी थी जो की बंगाल के कलकत्ता में घटी थी और लगभग 147 जो लोग थे जो बिटिस थे उनको एक छोटे से कमरे में बंद कर दिया गया था अंधेरे कमरे में जहां पर उन्हें ना तो आकसिजन मिला ना ही और कुछ मिला जिस वजह से वो 24 घंटे में लगभग लगभग कहते हैं 123 लोगों की मृत्ती हो गई थी तो आप समझ सकते हैं उस 147 में 123 की डथ हो गई थी और ये टाइम था सिराजुद दौला का ये टाइम क तो करेक्ट और जहमा जहम आंसर जो हो गया वो होगा बी इस दा राइट आंसर बी इस दा राइट आंसर बिलकुल 123 मारे गए थे 147 अंग्रेजों में से अगला कोश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा कह रहा है भारती सम्विधान का वह अनुच्छेद जो आपात काल की लंबित हो जाता है वह कौन सा अनुच्छेद है अनुच्छेद नंबर 14 अनुच्छेद नंबर 19 अनुच्छेद नंबर 29 अनुच्छेद नंबर 32 तो जल्दी से बताओ 14 में कहा गया है equality before law equality before law की बात की गई है before law जल्दी से बोलो 19 में कहा गया है क्या कहा गया है राइट टू फ्रीडम आफ रिलीजन, बोलो, हाँ या ना, रिलीजन, 29 में कहा गया है, एक सकंड, राइट टू फ्रीडम आफ रिलीजन है, राइट टू फ्रीडम आफ स्पीच है, राइट टू फ्रीडम आफ स्पीच बिटा, हाँ ना, हाँ, रिलीजन मत खरियेगा, स्पी माइनोरिटीज जो हैं उनका protection या interest of minorities से related है इसमें कहा गया है right to constitutional remedy right to constitutional constitutional remedies है ना समवेधानिक उपचारों का अधिकार तो यहां पर अनुछेद नंबर अनुछेद नंबर 19 कहता है कि अगर हमारे देश में नाशनल अमर्जंसी लगती है अनुछेद 352 के तहट तो अनुछेद नंबर 358 कहता है कि अनुछेद नंबर 19 में लिखे जितने भी अधिकार हैं वो सारे के सारे आटोमेटिकली सस्पेंट हो जाएंगे रिशी भीया बहुत शांदार शेया बहुत जबर्जस शबश सभी प्यारे बच्चे जबर्जस आंसर कर रहे हैं बहुत ही जमाज़ बहुत बढ़िया तो करेक्ट आंसर हो गया भी चलो आगे आजो अगला कोश्चन आप सभी के सामने आ चुका है और कोश्चन क्या कह रहा है उसे समझने की कोशिश करिए कहा राष्टपती राजसभा और लोगसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है राजसभा और लोगसभा में मिला करके कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है कोमल बहुत बहुत श्वागत है, बहुत बहुत अविननन है, सर ये बिहार SI वाला बैच है, हाँ बिटा हाँ, हाँ कोमल बिलकुल, थंबनेल, देखो बिटा उसमें थंबनेल में मत जाया करो, थंबनेल में सारा लिखा हुआ है, सब कुछ कवर कर रहे हैं, बिहार SI भी इसमे भी cover कर रहे हैं, तो सारा कुछ लेके चल रहे है, ठीक है? जब और जस्त बिल्कुल class रहेगा बिल्कुल tension नहीं लेनी है, बिहार police भी cover कर रहे है, तो बताओ जल्दी राजसभा की बात हो रही है और कॉमल किसकी बात हो रही है बटा राजसभा की बात हो रही है फिर किसकी बात हो रही है लोगसभा की बात हो रही है session को जल्दी से सभी लोग share कर दीजेगा like कर दीजेगा जितने प्यारे बच्चे हैं सभी के सभी तो यहाँ पर राजसभा में आप लोग जानते हूं 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है मनोनीत कितने सदस्यों को 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है और यहाँ पर 2 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है 2 सदस्यों को मनोनीत करते हैं मनों नीत करते हैं ये बात आप सभी को पता है जल्दी से बता दो यस और नो तो correct answer जो हो जाएगा correct answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा क्या बिटा जल्दी से बोलो D is the right answer D is the right answer of the question जल्दी से बता दो सभी प्यारे दोस्त यस और नो चलो आगे आजो अगला question आपकी screen पर यह रहा बहुत बढ़िया चलो अगला question बताओ राजा राम मोहन राय डैस डैस के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय किस के संस्थापक थे आरे समाच रामकृष्ण मिशन ब्रह्म समाच और प्राथना समाच जल्दी से बता दो बहुत शांदार जबर जस्थ तो याद रखिएगा राजा राजा राम मोहन राय राम मोहन राय जो थे वो संस्थापक थे ब्रह्म समाच के किसके थे ब्रह्म समाच के इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को य means she is the right answer our Samas Kisun stop a ton to condey daya-concethe बता ज़िए daya Swami Dayanand daya Nand Saraswati वर्थी Swami Dayanand Saraswati जल्दी से बोलो हाया ना प्राथना समाज के संस्तापक जल्दी से बताओ प्राथना समाज के संस्तापक बहुत शांदार प्रशोन बहुत जबर्जस्त प्राथना समाज के संस्तापक के सो चंद्रसेन ठीक है हाँ के सो चंद्रसेन रामकृष्ण मिशन स्वामी बिवेक अनंद चलो जबर जस्त शांदार उम्दा आंसर करने की कोशिश करो भई भारत के समविधान द्वारा आ इस प्रश्चता को समाप्त कर दिया गया जल्दी से बताओ किसके अंतरगत उख अबॉलिस करी गई जल्दी से बोलो अनुछेद 14 अनुछेद 15 अनुछेद 18 और अनुछेद 17 जल्दी से बताओ तो करेक्ट अंसर क्या होगा जल्दी से बताओ करेक्ट अंसर क्या होगा बहुत शांदार बहुत जबरजस्त वैरी गुड जल्दी से बोलो देखो आश प्रश्चता जिसे कहते हैं चुआ चुआ चुट का अंत जिसे क्या कहते हैं चुआ चुआ चुट का अंत और यहां बताया गया है अनुछेद नंबर 17 में किसमें बताया गया है अनुछेद नंबर 17 में बताया गया है छुआ छूत का अंत या कहा गया है untouchability क्या बोला गया है untouchability क्या बोला गया है untouchability अगर मैं इसकी बात करूँ 18 नमबर की बात करूँ इसे कहते हैं उपाधियों का अंत क्या कहते हैं abolish the titles उपाधियों का अंत बोलो हाया न 15 नमबर में discrimination है कैसे place of birth जन्म के आधार पर जाती के आधार पर कास्ट के आधार पर जल्दी से बताओ बहुत शानदार बहुत जबरजस्त बहुत जबरजस्त और चवदा नंबर मैं अभी बताया था equality से संबंदित है समता या समानता का अधिकार से संबंदित है जल्दी से बताओ एकदम एकदम जमाजम परशोन बहुत बढ़िया बटाया तो था बताया तो था बिवेका नंद जी ने इस्थापित किया था ठीक है बहुत बढ़िया नेहा वैरी गुड चलो अगला कोश्चन बहिए नेहा परशोन और श्रया इतने ही बच्चे कर रहे है रिशी आप भी आंसर करो बिटा आंसर सभी लोग करो देखो यार गलती तो होगा इससे ज़्यादा कुछ हो सकता है क्या नहीं हो सकता ना तो फिर जल्दी से आओ बताओ जल्दी से कह रहा है भारती सम्विधान में गेरेंटी करत मौलिक अधिकारों को केवल किसके द्वारा निलंबित किया जा सकता है फंडामेंटल राइट्स गेरेंटीड इन दा इंडिन कॉंस्टूशन कैन बी सस्पेंड़ अउनली बाए किसके द्वारा सस्पेंड हो सकता है ये आप सभी को बताना है पहला ऑप्शन क्या कह रहा है मेरे पैरे दोस्त कोमल राधा आजये माता दी बटा सभी बच्चों का बहुत-बहुत श्वागत है बहुत-बहुत अभिनंदन पहला कह रहा है अब प्रोक्लमेशन ओफ नाशनल जब क्या लग जाए राष्ट्री आपात का लग जाए ऐसी इस्थिती में हो सकता है दूसरा क्या कह रहा है अन एक्ट पास्ट बाइड पार्लियम जब जो संसद है भारती संसद कोई अधनियम जारी कर दे या पास कर दे और अमेंडमेंट ओप दे constitution जब भारती सम्विधान में शंशोधन कर दिया जाए the judicial decision of the supreme court तो क्या correct answer होगा आपको ये बताना है जल्दी से बोलो तो यहां जो correct answer हो जाएगा वो हो जाएगा a proclamation of national emergency done जब राष्ट्री आपातकाल की इस्थिती बनेगी तो ऐसी इस्थिती में क्या होगा वहिया जल्दी से बोलो आपातकाल की इस्थिती में मौलिक अधिकारों को केवल किसके दाने रंबित किया जा सकता है बोलो भारती सम्विधान के द्वारा लेकिन एक बात जरूर ध्यान रखिएगा जो हमारे आटिक फंडामेंटल राइट या मौलिक अधिकार है उन मौलिक अधिकारों में मेरे प्यारे दोस्त अनुछेद 20 और अनुछेद 21 ये दो ऐसे मौलिक अधिकार है अनुछेद 20 और अनुछेद 21 ये वो दो मौलिक अधिकार है मेरे प्यारे दोस्त जो ध्यान रखिएगा कभी भी किसी भी इस्थिती में किसी भी परिस्थिती में सस्पेंड नहीं होते या कैंसिल नहीं होते suspend नहीं होते या cancel नहीं होते मतलब निरस्त नहीं होते हैं इस बात को आप ध्यान रखेंगे और सभी प्यारे बच्चे याद भी रखेंगे I hope so ये बात आपको clear हो गई होगी चलो अगला question करके दिखाओ अगला question राज़िपाल को पद की सपत किसके द्वारा दिलाई जाती है जल्दी से बोलो राज़िपाल को पद की सपत किसके द्वारा दिलाई जाती है पहला option क्या कह रहा है बोलो जल्दी से भारत के मुख नयाधीस President राष्ट पती होगा अध्यक्ष की जगए ठीक है आप राष्ट्रा अध्यक्ष भी कह सकते है अच्छा अगला उच्च नयायले के मुख नयाधीस बिधान सभा के अध्यक्ष तो बताओ जल्दी से correct option क्या होगा मेरे पहरे साथियों बिल्कुल प्रशोन बहुत बढ़ियाँ बहुत अच्छे कोमल बहुत जवर्जस्त देखो पिटा समझो राजपाल की बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है राजपाल की बात कर रहा है तो राजपाल जो होता है उसे क्या बोलते हैं हम लोग गवर्नर कहते हैं बोलो हाया न तो गवर्नर की जो सपत है राज के राजपाल की जो सपत है वो हाई कोट का हाई कोट का जो मुख नयाधीस होगा चीफ जस्टिस होगा और किसका भईया हाई कोट का और हाई कोट का उसके द्वारा सपत दिलाई जाएगी इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को याद रखिएगा जो चीफ होगा उसके द्वारा सपत दिलाई जाएगी अब मैं आपको बता दू गवर्नर के गवर्नर के एपॉइंटमेंट से संबंदी जो बाते हैं वो यहां बताईगे एक सो पच्पन में एपॉइंटमेंट कौन करेगा भारत का राष्ट पती प्रेसीडेंट करेगा इस बात को ध दूरा सुचार्च णोलिव शर्ट करेंए और ल्याहिक करते रहेना मेरे प्यारे दूस्तów सभी लोग त्युक्ति अगला आ जौँ अगला करके दिखाओ अगला करके दिखाओ भारत की पहली महिला काउन सब्समूश करिएगा भारत की पहली महिला राजदूत चोनीरा वेलियप्पा मुथम्मा लता देवी विजय लक्षमी पंडित और सरोजनी नाइटू बोलो जल्दी से बताओ मेरे प्यारे दोस्त बहुत बढ़िया गवर्नर की सेलरी नेहा खे रही है 3.5 ले वेरी गुड बहुत अच्छे बहुत अच्छे बिटा चलो जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा देखो कोस्चन को पहले पढ़ो फिर से राधा कोस्चन को पहली महिला राजदूद राजदूद का मतलब होता है अमबेजडर राजदूद का मतलब क्या होता है अमबेजडर तो भाईया अमबेजडर बनने वाली पहली महिला जो थी उनका नाम था चोनीरा वेली यपा मुथम्मा क्या नाम था चोनीरा वेली यपा मुथम्मा दक् UNO में, UNO की जो महासभा थी, उसमें पहली भारती महिला अद्यक्ष थी, तो इसमें UNO कहीं लिखा है? बताओ अच्छा, UNO कहीं लिखा है? जल्दी से बताओ, मतलब इस वहार सबकी इलुटिया डूबी है, क्यों भई? सबकी इलुटिया डूबी है, कोई बात नहीं, तो शरोजनी नाइडू, ये देस की पहली महिला, क्या थी जल्दी से बताओ, राजपाल थी, देस की भी थी, राज़ की भी थी और उत्तर प्रदेस में बनी थी, इस बात को ध्यान रखियेगा, ठीक है? उत्तरप देश की पहली महिला राजपाल थी और देश की भी पहली महिला राजपाल थी जिनका नाम सरोजनी नाइडू था चलो आगे आजाओ अगला कोशन कह रहा है भारत की संप्रभू संस्था कौन सी है जल्दी से बताओ फटा फटा आंसर करते रहो बहुत बढ़िया बहुत अच्छे प्रसोन 1925 की बात है बिल्कुल सही कह रहे हैं आप और कानपुर में कॉंग्रेस की भारती महिला या प्रथम भारती महिला थी जो अध्यक्ष बनी थी बहुत अच्छे बिटे बहुत जबर जस्त श्यावाश शेशन को एक बार शेयर कर दो यार एक बार जल्दी से सभी लोग शेयर कर दो थोड़ा मजा और आ जाये हैं तो ध्यान रखना सबसे संप्रभू संस्था की बात हो रही है तो वो है भारत का समविधान क्या है वो समविधान इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को याद भी रखिएगा बहुत जबर जस्त बहुत शांदार क्योंकि भारत का समविधान क्या कहा गया आपको पत मतलब इसमें जो कुछ भी लिखा है वो सर्वो परी है मतलब वो सुप्रीम है उससे उपर कुछ है ही नहीं उससे उपर कोई इग्जिस्ट ही नहीं करता मतलब everything is a everything everything is a what बोलो जल्दी से everything is a what constitution से उपर कुछ भी नहीं है इस बात को आप ध्यान रखियेगा और इस बात को आप याद भी रखियेगा चल आगे आजो बहुत शांदार बहुत जबर्जस्त उम्मीद करता हूँ आप सभी को मज़ा आ रहा होगा राजसभा की अधिक्तम सक्ती सदस्यों की संक्या अधिक्तम सक्ती की बात कर रहा है कितनी है जल्दी से बोलो राजसभा में अधिक्तम सती 20, 235, 238 और 250 अधिक्तम की बात कर रहा है कितनी होगी अधिक्तम जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ तो राजसभा में ध्यान रखिएगा राजसभा की अगर मैं बात करता हूँ तो ये अनुछेद नमबर 80 में बताई गई है और ये का upper house होता है upper house का मतलब कहते हैं उच्छ सजन होता है जो कभी भंग नहीं किया जा सकता इसमें जो maximum number हो सकते हैं maximum number of member हो सकते हैं उनकी जो संख्या है वो 250 है कितनी है 250 है इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को सभी लोग याद भी रखिएगा बहुत बहत बहतरीन बहुत मज़ेदार बहुत जहमा जहम भाईया एक बार सेशन को सभी लोग शेयर और लाइक भी कर दो मज़ा आजाए बिल्कुल लाइक शेयर करते रहना अच्छा एक बात ब ये नूमिनेटिट है और ये इलक्टड है ये निरवाचित है या इलक्टड है और ये बारा जो है ये नूमिनेटिड है nominated का मतलब होता है मनोनीत करना जैसे राष्टपती जी ने राधा को उठाया और राजसभा में nominate कर दिया तो राजसभा की वो member हो गई ठीक है नेहा को उठाया और कहा तुम भी राजसभा की member हो गई प्रसोन को उठाया कहा तुम भी राजसभा के मेंबर होगे इस तरीके से बारा मेंबर्स को नॉमिनेट किया जा सकता है इस बात को ध्यान रखिएगा बोलो भई मुद्दा क्लियर जल्दी से बताओ आजाओ आगे अगला कोश्चन आपके सामने सुतंत्र भारत के प्रथम गवर्णर जन्रल कौन थे सोच समझ के आंसर करियेगा लॉर्ड माउंट बेटन वीवी गिरी सी राजगोपालाचारी लॉर्ड डलोजी जल्दी से बताओ बहुत बहतरीन बहुत बहतरीन बहुत शांदार बहुत शांदार बहुत जानदार बहुत जबर जस्त चलो जल्दी से बोलो very good राधा बहुत ठेशे नेहा बहुत बढ़ी आश्रिया very good आशीज भहिया अमारे रिशी बहुत अच्छे प्रशोन जीत बहुत बढ़ी है सभी लोग यार आंसर करते रहो कम से कम नाम तो ग्यारा लोग हो नाम साथ आ रहें सभी लोग आंसर करो एक बार टेंशन क्यों लेते हो गलती तो होगा कोमल वेरी गुड आंसर देने की तो कोशिश करो एक बार देखो भाई अब मेरी बास समझो कह रहा है स्वतंत्र भारत के प्रतम गवर्णर जनल कहीं ये लिखा हुआ है कि स्वतंत्र भारत के प्रतम भारती गवर्णर जनल नहीं लिखा हुआ है अगर भारती नहीं लिखा हुआ है तो ये तो हो ही नहीं सकते फिर बचे एक भाई साप यही Lord Mountbatton Lord Mountbatton A is the right answer of the question एक नंबर बिल्कुल सही और जमाज़ा मांसर होगा क्यों सही होगा ये भी सुन लीजिए और समझ लीजिए क्यों की मेरे प्यारे दोस्तों क्यों की मेरे प्यारे दोस्तों समझ लीजे बहुत ध्यान से लॉर्ड माउंट बेटन स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जन्रल थे जबकि स्वतंत्र भारत के पहले भारती गवर्नर जन्रल राजगोपला चारी थे तो अगर यहां भारती सब्द लिखा होता अगर यहां भारती सब्द लिखा होता ठीक है तो आप आंसर करते सी और नहीं लिखा हुआ है भारती सब्द तो आप आंसर करेंगे एक नमबर बोलो जल्दी से बात समझ में आई की नहीं बात समझ में आई की नहीं श्रया राधा नेहा, अमिद भहिया, बोलो जल्दी से हाँ या ना, तो करेक्ट आंसर फिर से बता दो, क्या होगा, एक नंबर होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठेक, अगला कोश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कोश्चन करना सुरू करें, उच्छ नियायले या नियायलियों के मुख न नियाय अधीसों की नियुकती, नियमन लिखित में से किस के द्वारा की जाती है, नियमन लिखित में से किस के द्वारा की जाती है, आपको ये बताना है, जल्दी से बता दो, बहुत शांदार, भहिया, सुभाम, बहुत बढ़िया, ठीक है, पहला, प्रधान मंतरी, मुख जिन्हें हम कहते हैं Chief Justice बोलो हायाना और एक होते हैं अन्य न्यायधिस मतलब अन्य जज़ बोलो हायाना यस और नो अब इन दोनों की जो न्यूकती होती है जो एपॉइंटमेंट होते हैं वो कौन करते हैं वो करते हैं भारत के राष्टपती कौन करते हैं भारत के भारत के राष्टपती तो correct answer जो हो गया वो हो गया d is the right answer चौथा जो होगा वो d होगा राइट answer इस बात को ध्यान रखियेगा और याद भी रखिएगा ठीक हाई code को कहां बताया गया है अनुछेद नमबर अनुछेद नमबर 214 से अनुछेद नमबर 231 के बीच में इसे बताया गया है इस बात को ध्यान रखिएगा कहां से 200 214 से 231 के बीच में इसे बताया गया है बहुत बहतरीन बहुत शांदार ठीक है प्रधान मंत्री को जानते ही है आप जो की अनुच्छेद नंबर 75 में है मुख्य मंत्री को जानते ही है आप जो की अनुच्छेद नंबर किस में है बोलो 163-64 में बताये गए है बोलो है ना राजपाल को आप जानते ही है 152 से लेके 162 के बीट राजपाल के बारे में बात बोली गई है और राजपाल के बारे में बताया गया है चल अगला करके दिखाओ भारत में काम करने का अधिकार एक है मौलिक अधिकार निर्देशकत्त्त्य समवधानिक अधिकार या सामवधिक करतावे कर्रेक्ट अंसर क्या होगा बहुत जबरजस्त बिरुटा बहुत शानदार आंसर कर रहे है सभी प्यारे बच्चे बहुत शानदार आंसर arising बहुत जबर्जस्तान से कर रहे हैं जबास मेरे सेरों ज़ल्दी से बताओ। साब आस बिटा तो देखो काम करने का जो अधिकार है यह बताया गया вопрос अनूशेद नमबर 41 में किस में बताया गया है अनूशेद नमबर 41 में इस बात को ध्यान लखिएगा और DPSP के अंतरगत क्योंकि DPSP जो है यह अनूशेद नमबर 36 से लेके 51 के बीच में है 51 के बीच में है बोलो तो 41 कहां आएगा इसी के बीच में आएगा तो भारत में काम करने का जो अधिकार है वो Directive Principle of State Policy के अंतरगत आता है मतलब DPSP के अंतरगत आता है या हिंदी में कहोगे राज के नीत निदेशक सिधानतों के अंतरगत आता है जल्दी से बता दो किसके अंतरगत आता है राज के नीत निदेशक सिधानतों के अंतरगत आता है इस बात को आप ध्यान रखेंगे पंचायती राजब्यवस्था का मध्यवर्ती इस तर क्या कहलाता है जल्दी से बुलो पंचाय सर आप सफलता दिव्या सिंग बेटा आज से आज से आज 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 से यहीं पड़ेंगे ठीक है हाँ और जो पीछे रह गया वो रह गया किसको फोड़ा किसको पकड़ा हो तो एक सेकंडरी बात है ना तो आप सभी लोग जितने भी बच्चे हैं सब यहां पढ़ेंगे और बहतरीन पढ़ेंगे जो आपके एक्जाम में आएगा जो एक्जाम औरियंटेड होगा वही पढ़ाएंगे ठीक है आप आज से यहीं पढ़ेंगे सुबह दस बज़े से लेके ग्यारा बज़े के बीच में और साम को आठ बज़े से लेके नौ बज़े के बीच में दो आपकी यूटूब पे क्लास रहेंगी और पेड़ बैच भी मेरे हैं तो आप पेड़ बैच अगर लेना चाहना तो पेड़ बैच भी ले लेना ठीक है मैं बता दूँगा, आप मुझसे एक बार contact कर लेना, मैं बता दूँगा, तो आप सारी चीजे कर लोगे, ठीक है, चलो, बहुत शांदार, बहुत जमा जम, तो जल्दी से बताओ, correct answer क्या होगा, बहुत बढ़िया, अब देखो, पंचायत की जब बात होती है, पंचायत की ज ऐसी बवस्ता है मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे दोस्तों, जो की भारती सम्विधान के भाग 9 में बताई गई है, और भारती सम्विधान की अनसूची 11 में बताई गई है, और अगर मैं अनुच्छेद की बात करूँ, 243 से 243, O के बीच बताई गई है, O for Orange है, इस कोई याद रखिएगा, अच्छा ठीक है, सौरब, हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, हाँ, सौरब तो याद रहेगा ना, मिटा, हाँ, तो जो भी है, आप यहाँ पढ़ते रहिए, कोई समस्या नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, सौरब ठीक है बहुत बढ़ी है राजिस्थान अम मेरी बात समझो यहां पर चार इस्तर बताए गए जिला परिशद तालुका पंचायत पंचायत समिती और ग्राम सवा होता क्या है जब पंचायत को समवेधानिक दर्जा दिया गया ठीक है उससे पहले की बात है 1957 में एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था बलवंत राय महता बलवंत राय महता समिती या महता कमेटी ठीक है बलवंत राय महता कमेटी या समिती इस कमेटी को बनाया गया इस कमेटी ने 1959 में अपने सुझाओ दिये अपने रिक्मेंडेशन दिये अपनी एडवाईज दी और उस अडवाइज में उसने कहा क्या एभी सुन लीजे कहा क्या मेरे प्यारे दोस्त उन्होंने कहा ये कि भारत में जो पंचायत होगी उसके तीन इस्तर होंगे किते इस्तर होंगे पहला ग्राम सभा होगी दूसरा जो होगा वो पंचायत पंचायत समिती होगी और तीसरा जो होगा वो होगा मेरे प्यारे दोस्त जिला परिशद जिला परिशद होगा इस बात को ध्यान रखिएगा इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को याद रखिएगा ठीक है? चलो बईया राधे राधे अंसिका, राधे राधे, सबी प्यारे बच्चों को बहुत-बहुत स्वागत है अब देखो, मध्यवर्ती क्या है, एक, दो, तीन तो एक उपर रह गया, तीसरा नीचे रह गया तो बीच में कौन सा फ़स गया, पंचायत समिती तो मध्यवर्ती क्या हो गया पंचायत समिती ध्यान रखिएगा सब्दों का खेल है बटा सब्दों का खेल है बस उसमें आपको परिशान कर सकते हैं ठीक है चल अगला कोश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा कह रहा है लाल बहादुर सास्त्री रास्त्री प्रशाशनिक अकादमी कहा अस्तित है जल्दी से बताओ लाल बहादुर सास्त्री रास्त्री प्रशाशनिक अकादमी कहा अस्तित है सिमला में दिल्ली में उटी में या मसूरी में जल्दी से बता दो चलो जल्दी से बताओ क्या होगा बिटा जल्दी से बताओ दो फटा फट बहुत शांदार पंचायती राज बवस्था को पूरे राज में लागू करने वाला राज कौन सा था बहुत अच्छी बात है ये सबसे पहले राजस्थान में आया था 1959 में हाला कि जब पंचायती राज बवस्था को constitutional status मिल गया था समवैधानिक दरजा मिल गया था तब बेटा करनाटक ने इसे अपलाई किया था किसने करनाटक ने अपलाई किया था इस बात को ध्यान रखियेगा थीक तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मसूरी क्या हो जाएगा बटा मसूरी इस दा राइट आंसर ठीक है लाल बहादुर सास्त्री राश्ट्री प्रशासनिक अकादमी कहां है मसूरी में अगला हो गौर से पड़ो सवाल बहुत बहतर सवाल निमलिखित में से कौन भारती या निमलिखित में से कौन भारती रास्टी कॉंग्रेस के अध्धक्च के रूप में चुने जाने वाले पहले यूरोपिय थे मतलब पहले अंग्रेज थे आपको ये बताना होगा जल्दी से बताओ पहले अंग्रेज थे आपको ये बताना होगा जल्दी से बोलो एनी बेसेंट, जोर्ज यूल, एयो हूम, अल्फरेड वैब, जल्दी से बोलो, अल्फरेड वैब, तो क्या correct answer होगा, बहुत बहतरीन, बहुत शांदार, बहुत जबरजस्त बिटे, बहुत बढ़ियां, क्या बात है, चलो, जल्दी से बताओ, तो इस बात को ध्यान दखना, यहां पर भारती रास्टी कॉंग्रेस के, जो पहले, ब्रिटिस अध्यक्ष बने थे, ब्रिटिस प्रेसिडेंट बने थे, वो कोई और नहीं थे, उनका नाम था, जॉर्ज यूल, क्या नाम था, जॉर्ज यूल, देखो, लिखा है, यूल या यूले, दूसरा होगा, जो, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो दूसरा होगा, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, अब आप कहो कहां बने थे, और कब बने थे, 1888 में बने थे, कहां बने थे, 1888 में बने थे, इस बात को ध्यान रखियेगा, और मेरे प्यारे साथे, और मेरे प्यारे दोस्त, ये बने कहां में conference हुई थी पहली महिला जो अध्यक्ष थी वो एनी बेसेंट थी जो पहली महिला अध्यक्ष थी वो एनी बेसेंट थी ठीक है एवो हुम ये वही वेक्ति हैं जिन्हों ने Congress Indian National Congress की स्थापना 1885 में की थी जब टाइम चल रहा लौड डफरिन का भारत में किसका चल रहा था लौड डफरिन का चल रहा था इस बात को ध्यान रखिएगा और सभी लोग याद भी रखिएगा तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दो नमबर बोलो हाया ना करेक्ट आंसर दो नमबर अगला हो हो कह रहा है क्या कह रहा है लोग करें संख्या कितनी है अक करें इस है जल्दी से बोलो भाई जल्दी से बताओ लोकसभा चुनावं के लिए उत्तर प्रदेश में निर्वाचिस छेतरों की संख्या कितनी है 66 के's एटी है 25 है यह नाइंटी two है तो आप सभी को बताया गया था कि लोक सभा में उत्तर प्रदेश में 80 सीटें आती है 80 सीट्स आती है बुलो हायाना अगर यही राजसभा पूचता तो आप 31 सीट्स बताते कितनी 31 सीट्स राजसभा में काउज सभा में राजसभा में यही आपसे कह देता बिधान सभा यही आपसे कह देता बिधान सभा में तो आप कहते 403 बोलो हाया ना यही आप से कह देता विधान परिशद में तो आप कह देते 99 जल्दी से बताओ यह सरनो बहुत शांदार राधासरया अंसिका आसीज जस्वाल बहुत बढ़िया भीया नेहा बहुत शांदार जबर जस्त बहुत बढ़िया बिल्कुल शौरब भीय बहुत जबर जस्त आंसर सभी बच्चों का बहुत बढ़िया बहुत शांदार चलो आगे चलते हैं अगला कोश्चन क्या कह रहा है भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है जल्दी से बोलो भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है जानकी राम चंदरन सुचेता कर करपलाणी ससिकला, काकोन खरो rigor नंदनी सत्त्यपततज करो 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 जल्दी से बहुत उलों नाम बताओ जल्दी से फटा अफट बताते रहो मेरे बहुत शांदार दूसरा बी इस दा राइट आंसर चलिए आगे आ जाएए आगे आजाएए वरतमान लोकसभा है वरतमान में जो लोकसभा चल रही है वो कौन से डंबर की लोकसभा है बताओ 15 17 18 16 और 14 तो कर्येक्ट आंसर आप सभी का होगा क्या होगा जल्दी से बता दो सत्रवी लोग सभा चल रही है कौन से सत्रवी लोग सभा चल रही है क्या चल रही है सत्रवी लोग सभा चल रही है आगे से आजो अगला आजो भाईया जल्दी से आंसर बताने की कोशिश राजसभा का सभापती कौन होता है जल्दी से बोलो क्या राजसवागा सभापती मुख्यने आधीस होता है क्या राश्टपती होता है क्या जल्दी से बोलो उपराश्टपती होता है या अट और नी जन्नल होता है जल्दी से बोलो बहुत शांदार बहुत जबर जस्त अंसिका श्रया राधा आसीज जैस्वाल सौरव भीया हमारे बहुत जमाजम बिलकुल कोमल सिंग बहुत प्रशोन जबर जस्तांसर तो याद रखेगा उपराष्ट पती जो भारत के उपराष्ट पती होंगे वही हमारे राज्य सभा के क्या होंगे राज्य सभा के सभापती होंगे राज सभा के सभापती होंगे इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को याद रखिएगा बहुत शांदार बहुत जमा जम आंसर कर रहे हैं अगर आप से कह दिया जाए किस अनुच्छेद के तहट होंगे तो आप कहोगे अनुच्छेद नमबर 64 के तहट जल्दी से बताओ हाँ या ना अगला किसके पधान मंत्र तुकाल में संपत्य के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था जल्दी से बताओ इंद्रा गांधी लाल बहादुर सास्त्री मुरारजी देसाई राजीव गांधी तो याद करो वो दिन जब 44 में समविधान संसूधन 1978 के माध्यम से मौलिक अधिकारों से हटाया गया था संपत्य का अधिकार और 1978 में सरकार थी मौरारजी देसाई की किसकी थी मौरारजी देसाई की सरकार थी किसकी सरकार थी मौरारजी देसाई और वो पहला समय था पहला दोर था जब भारत में गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी जल्दी से बोलो हायाना भारत के राष्टपती पद के लिए चुनाओ लड़ने के लिए आवश्यक निनतम युगता होनी चाहिए कितनी होनी चाहिए तो आप कहोगे होनी चाहिए 35 वर्ष बोलो जल्दी से हायाना जल्दी से बताओ 1949 में सुभास चंदर बोष को हरा कर Congress Party का ध्यक्ष कौन बन चुने गए सुभास चंदर बोष को हराने की बात हो रही है तो यह आयेगा पट्टाभी राम सीता रमया यह Congress में गांदी जी के चेले थे किसके चेले थे गांदी जी के चेले थे इस बात को ध्यान रखियेगा और इस बात को याद रखियेगा करो और मरो भारत के सवतनत्स संगराम में किस आंदोलन से जुड़ा है जल्दी से बताओ दांडी से, आसायोग से, खिलाफत से या भारत छोड़ो आंदोलन तो आप सभी का आंसर होगा भारत छोड़ो आंदोलन 1942 से जुड़ा है करो या मरो इसको दिया था गांधी जी ने किसने दिया था गांधी जी का नारा था करो या मरो क्या था भीया करो या मरो very good बिटा very good श्रया अंसिका प्रशोन राधा नेहा बिल्कुल very good सभी बच्चे बिल्कुल सौरभ भीया हमारे बहुत शांदार बहुत बढ़िया अच्छा बिल्कुल आप हमारे टेलिग्राम से जुड़े होंगे तो बिल्कुल आपको मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है हाँ चलो जल्दी से आजाओ सभी लोग चलो देखो ये भीया एक नया बैच लेके आ रहे हैं आपके सर बहुत बहतरीन तरीके से अलहाबाद हाई कोट एएचसी का मतलब क्या है अलहाबाद हाई कोट में एडिसनल प्राइवेट सेक्रेटरी का बैच है जो जबर जस तरीके से स्टार्ट हो रहा है टाइमिंग रहेंगी नौ बज़े से लेकर के तीन मज़े तक मतलब डेली 6 गंटे की क्लास रहेगी और इसे आप बाइलेंग्वल पढ़ेंगे मतलब दोनों ही भासाओं में पढ़ेंगे अगर आप सभी लोग इस बैच को लेना चाहते हैं पढ़ना चाहते हैं मुझसे पेड बैच में तो आप अड़ा 247 पर विजिट करिए और कोड यूज करेंगे y361 क्या यूज करेंगे y36 और आपको डिसकाउंट मिल जाएगा 77% का अगर आप उत्राखंड में बैच लेना चाहते हैं UK SSSC और SSSC का तो फॉरस्ट गार्ड की जो वेकिंसी है उसके लिए कंप्लीट बैच लेके आ रहा हूं मैं आपके सर लेके आ रहे हैं 13 अक्टूबर से बैच स्टार्ट हो आठ बजे से लेकर के 10 बजे तक 8 बजे से लेकर के 10 बजे तक के लिए बहुत जहमाजहम शशन चलेगा एकदम जलवा विखेर देंगे सभी लोग इस बात को ध्यान रखियेगा सर जी मैं भी आपकी पुरानी स्टूट हूं बिलकुल मेरे प्यारे दोस्त आप सभी लोग म पुराने स्टूडेंट हैं एक बार आप सभी प्यारे बच्ची जितने भी हैं जबर्जस तरीके से जोड़ते रहिए वाइटी पर मतलब यूटूब पर भी और पेड़ बैच यह मध्ध प्रदेश का है इस बात को ध्यान रखियेगा MPPCS का बैच है और यह बिहार BPSC का इन दोनों को भी आपके सर लेके आ रहे हैं जबर्जस तरीके से तैयारी कराने वाले हैं आप सभी को इस बात को ध्यान दकिया बिल्कुल पावनसर is also there भी इसमें हिंदी में पावनसर नहीं है पीछे वाले में पावनसर मेरे साथ हैं बिल्कुल अच्छा सालू बहुत बहुत श्वागत है बहुत बहुत बढ़िया बहुत बहुत श्वागत है ये सारे बैच आप खरीदने के लिए जो भी बच्चा पर्चेस करना चाहता है पेड बैच वो यूज करेगा Y361 को और जबर्जस तरीके से पेड बैच ले लेगा ठीक है और मुझसे जुड़ जाएगा और भी सर जो है उनसे भी जुड़ जाएगा ठीक है तो हम लोगों की बिलकुल रागवेन सर की पॉलिटी जबर्जस्त है अच्छा दिखो बैश सब बिलकुल सभी आप लोगों का इसने है और प्यार है तो अगले सेशन में बेटा मुलाकात हो सब्सक्राइब कर लेंगे बल आइकन को प्रेस कर लेंगे जिससे की मेरी आने मरी सारी क्लासें आप सभी को मिल जाएगे तो गईस थैंक यू सो मच हाव अगुड़ जैहिन